Warm greetings dear students, मैं सुमन्दीब कौर, साइंस मिस्ट्रेस, सरकारी कन्या, सीनिर स्केंटरी स्कूल, फतिगर्चुडियां, जिला, गुर्धासपुर अज तो अडिनाल जमात अठमीदा, पार्ट नमबर नौ, जन्तुआं विच परजनन यानी Reproduction in Animals बारी चर्चा करांगी अज असी इस पार्ट विच परजनन की हुन्दा है, उस दियां की किसमाहन, इस बारे बहुत ही डिटेल विच पढ़ांगे उमीद है, तुसी पूरे लेसन नौ, त्यार नल सुनोगे, अते अपनी Notebook विच नोट करोगे So students, तुसी पिन-पिन पर कार दे, जन्तुआं दे बच्चियानों ता विख्याई होवेगा जिमें इस चितर दे विच तुसी देख सकते हो, बलूंगडे, कतूरे और थोड़े दिमाग दे विच एक कोशन आ सकता है, कि ए जो जानवर ने एक किस तरह जनम लंदे हान कि तुसी सोच दे हो, कि जनम तो पहला एजी, बिल्कुल उसे तरह दे विखाई दिन दे सान, जिस तरह दे एक हुण विखाई दे रहे हान तो आओ असी हुण इस बारे पता लगाने हा Dear students, सब तो पहला जो टर्म असी understand करांगे, ओ है reproduction That is, प्रजनन, प्रजनन की हुंदा है, एक ओ जैविक पर किरिया है, जिस दे राही वक वक जीवा द्वारा संतान दी उत्पती की ती जान दी है अगर सडे दिमाग दे विच एक कोशन आवे, कि जो प्रजनन है, उस दी की लोड है, की नीड है ता, इस दा एक बहुत ही जो important reason है, that is, कि जो प्रजनन कीरिया है, उप्रजातियां दी लगातार होंद बनाई रखन दे लिए बहुत जरूरी है कि तुसी कल्पना कार सकते हो, जेकर प्रजनन ना होवे, जेकर जीव प्रजनन ना कर दे होन, ता की होवेगा तो ए जो प्रजनन दी किरिया है, ए एकको किसम दे जीवादी, पीडी दर पीडी, लगातार होंद, बनाई रखन दे विच बहुत ही मदद कर दी है Dear students, ए जो प्रजनन दी किरिया है, इस दे दो तरीके हुंडियान प्रजनन दियां, जो main दो विदियाने, दो modes of reproduction ने First is sexual reproduction, जो है लिंगी पर जनन, second is asexual reproduction, जो है अलिंगी पर जनन, होन इना दोना दे विचकार की अंतर है, उस बारे असी जान दे हाँ So, जो first है sexual reproduction, लिंगी पर जनन, इस विच की हुंदा है, इस विच mainly जो reproductive parts ने, reproductive organs ने जी में के नर अते मादा युगमक, ए आपस दे विच मिल दे हाँ, ते combine कर दे हाँ, ते एक zygote नो, एक नवे cell नो, जनम दिन दे हाँ, जिस तो एक नवा of spring पैदा हुंदा है लेकिन जो अलिंगी पर जनन है, इस sexual reproduction है, उस दे विच male ते female gimmick याने नर अते मादा युगमक, इना दा कोई रोल नहीं होंदा है यानि की नर अते मादा युगमक आपस विच मिल के zygote नहीं बुनाँदे हाँ असी जो main difference इना दोना दे विच पढ़ दे हाँ, कि जो sexual reproduction है, उस दे विच जदो एक नर अते एक मादा युगमक एक दूसरे दिना कमबाइन कर दे हाँ तो एक नवा cell बना आदन दे हाँ, जिसनो असी zygote कहन दे हाँ और ये zygote ही हुनदा है, जो further divide करदा है, इस दे विच इस दा further विपाजन हुनदा है और ये further develop करके, विक्सित होके, एक new of spring दे विच कनवर्ट हुनदा है होड असी इस chapter दे विच जो sexual reproduction है, उस दे बारे बहुत ही detail दे विच चर्चा करांगे तो सब तो पहला आनदा है, नर जनन अंग, तो असी हुने सिख्या के sexual reproduction दे विच एक male ते एक female के मीट दा, male हुनदा है पर ये जो male के मीट है, ये आएगा कित होँ? येस, ये आएगा male reproductive organ तो, तो हुन असी पढ़ांगे about the male reproductive organs ये नर जनन अंग, तो लेटा स्टडी इन डिटेल, तो केड़े केड़े आंग ने जो नर जननन अंग कहलों दे हन सब्तो पहला आंदा है, pair of testes, एक जोडा, पतालू सेकेंड आंदा है, two sperm ducts, दो शुक्रानू, वहनिया, अते तीसरा आंदा है, penis, देज, एक नर इंदरी होण असी इसनों चितर दे राही वी, समझ दे हाँ, सो इत्थे तुसी देख साक्दे हो, एक चितर है, मनुखी नर जनन अंग दा, इसते विच, सब्तो पहला, तुसी देख साक्दे हो, this ball-like structure, जिसनों असी, testes कहने हाँ, पतालू कहने हाँ, इना दी एक जोडी, जो है, a pair of testes एत्थे present है, और ए जो pair of testes है, इस तो उपर असी एक जो tube है, एक वहनी जो है, देख साक्दे हाँ, ए वी एक जोडेज present हुन दी है, इना नों अपा बोल दे हाँ, दो शुक्राणू वहनिया, जिना ते विच्चो जो स्पॉम है, जो शुक्राणू है, ओ ट्रेवल कार आता है, ते उस्तो बाद जो तीसरा अंग है, देख पैनिस, नर इंदरी ए एक हुन दी है, जिस दे विच्चो स्पॉम रिलीज किता जानदा है, तो सब तो पहला सी पढ़ दे हा, जो पतालू है, ओ की पैदा करदा है, ओ युगमक पैदा करदा है, युगमक नो उत्पन क करदा है, जिसनों असी शुकराणू केहन दे हा, जो शुकराणू है, ओ बहुत ही सुखम हुन दे हा, सुखम हों दे बापजुद भी इना दा एक सर, एक मदपाग, अते एक पोश हुन दी है, जो पतालू है, ओ लखां ही शुकराणू पैदा करदा है, अगले चित्तर असी study करांगे so तुसी ते देख साकदे हो ए एक मनुख़्ी शुक्राणू है इस दा ए जो हिस्सा है ए head part है इसनू आपा सिर केंदे हा उस तो जो नीचे वाला part है उसनू असी मर्दपाग केंदे हा that is middle piece and ए जो तुसी structure देख रहे हो ए है tail जो है push जो इस मनुख्ी शुक्राणू नो movement करंदे विच अग्य वदन दे विच help कर दी है और ए जो शुक्राणू होंदा है एक पुरे दा पुरा cell होंदा है और एक cell दी तरह इस दे सारे जो निकडे अंग है पाए जान दे हान असे mainly इस दे तिन अंग पढ़े हन head, middle piece अते tail next असी पढ़ दे हा female reproductive organ बारे जो है madda, janan, अंग so female reproductive organ दा जो main parts involved ने ओ हन एक जोड़ी अंड कोश अंड निकास वहनी अते बच्चे दानी तुसी अते देख सकते हो इस चित्तर दे विच ए मनुखी मादा जनन अंग हन इस दे विच सबतो पहला इते ओवरी दिखाई गई है जिसनों असी अंड कोश कहने हा, इना दीवी एक जोड़ी प्रेजन्ट है और इस तो बाद इक इदे नाल कनेक्टेड ने एक ओवी ड़क्ट नाल जेनों असी अंड निकास वहनी कहन दे हा और ए ओपन हुंदी है जाके यूट्रस दे विच जिसनों असी बच्चे दानी कहन दे हा जो एग हुंदा है या जिसनों असी ओवम भी कह दिन दे हा ओ इससे ओवरी दे द्वारा रिलीस किता जान दा है और जो इस ओवी डप्ट दे थू ट्रेवल करदा होया यूट्रस तक पहुंचदा है हुन जिस तरह असी पढ़िया कि जो स्पर्म है ओ एक सिंगल सेल हुन दा है उसे तरह जो ओवम है जिसनों असी अंडानू कहन दे हा ओ वी एक सिंगल सेल हुन दा है जो ओवरी दे विचों रिलीस किता जान दा है जो अंड कोश है ओ मादा यूगमक जिसनों असी अंडानू कह रहे हा उसनो ओ पैदा करदा है, release करदा है और ओ वी एक single cell होन दा है next है बच्चे दानी, that is uterus uterus की होन दा है, uterus female दी body दा ओ पाठ होन दा है जित्थे proon दा विकास होन दा है यानि कि जित्थे baby दी development होन दी है उसनो असी uterus बोल दे हा और सानू यह पता ही है कि जो females है ओना दी body दे अंदर ही baby developed करदा है अते ओ part जिते baby developed करदा है उसनों यसी uterus कह दिन दे हाँ और जो शुकराणू है ओवी जिमें एक cell होंदा है उसे दे तरह जो अंडाणू है ओवी एक single cell ही होंदा है so I hope एथे तो आनू जो males ते female reproductive organs ने ओ समझ आगे ने हुन देखो सानू पता ही है जो males है उना ने sperm release किता है और जो females है उना ने egg release किता है हुन जो दो एक दोनों आपस दे विच मिल जान दे हान ता इना दे male तो बन दा है zygote जो further divide होंदा है डवलप होंदा है अते एक offspring दे विच जो है उसदी development होंदी है इस diagram दे विच तुसी देख सागते हों यह एक मनुखी अंडानू है यह कुछ इस तरह दा दिखाई दिन दा है शुक्राणू दे तरह एवी एक single cell होंदा है बट जो इस दा अकार है ते size है वो शुक्राणू दे मुकावले बढ़्डा होंदा है हुण असी जो female reproductive organ है उसनों एक बार revise कार लन दे हां तो पहली जो चितर है पहला जो diagram है उसदे विच तुसी देख सागते हो female reproductive organ देट इस मनुखी मादा जनन अंग इसदे विच एक ovary होंदी है अंड कोश होंदा है एक pear जो है वो प्रेजन्ट होंदा है एक ove duct होंदी है और एक uterus सुन्दा है और दूसरे पास से जो ovary दे द्वारा release किता जान्दा है जिसनों असी female gamete केंदे हां देट इस ovum मनुखी अंडानों ओ कुछ इस तरह दा दिखाई दिन्दा है next असी जो पढ़न जा रहे हां ओ है निशेचन that is fertilization असी पहला तो ही जान दे हां कि जो sperms होंदेने ओ movement कर देने उना दी जो push वाला हिस्सा होंदा है उना नो move करन दे विच help कर दा है इस clip दे विच तुसी देख साकते हों कि ए जो sperms ने move कर दे हुए जो egg है जो ovum है उस दे नाल आके जुड़दे हां मेल कर दे हां जो ovum है ओ female reproductive organ दे द्वारा प्रिलीज किता जानदा है और जदो ए ओvum ते sperm आपस दिविल विच मिल जानदे हां उस process नो असी fertilization कहनदे हां यानि कि जदो एक शुक्राणू अते अंडाणू सन्योजित हो जानदे हां ता उसनो असी निश्चेचन या fertilization दा नाम दे दिन दे हां इस चितर दे विच भी बहुत ही clear तुसी देख साकते हो इस sperm ने ठीक है जो के fuse कर रहे ने इस ओvum दी वाल दे नाल इस दे विच की हुंदा है शुक्राणू अते अंडाणू शंजोजित हो के इक हो जानदे हां ते की form कर दे हां that is zygote जिसनों असी युग मज केंदे हां ठीक है और हुन जी में ही तसी पढ़या ही है एक जो दो sperm जो है उदा nucleus और जो ओvum है उस दा nucleus आपस दे विच कंबाइन कर दे हां ता एक सेल बढ़ा दे हां जिसनों असी zygote दा नाम दे दिता है और एसे fusion दे process नों असी fertilization के दिन दे हां अगर मैं गाल करां sperm दी अटे egg दी जो combine कर दे हां ते जिस तो एक off-sup ring दवलप हुन दा है ओ जो off-sup ring हुन दा है जो संतान पैदा हुन दी है उस दे विच कुछ जो गुण हुन दे हां ओ अपनी माता तो आन दे हां ते कुछ गुण अपने पिता तो आन दे हां इस डायग्राम दे विच इस फोटो दे इस फोटोग्राफ दे विच देख साकते हुन कि जो पहली फैमिली है उना दे बच्चेयां दे जो गुण ने फेशिल फीचर ने बॉड़ी फीचर ने ओ अपने दोना पैरेंट्स दे नाल मेल खान दे ने अटे दूसरी पिक्चर दे जो बच्चे ने उना दे ही जो बॉड़ी दे फीचर ने ओ खुद दे पैरेंट्स दे नाल मैच कर रहे हन तो इस तो एक क्लियर हुन्दा है कि जो नवा ओफ सप्रिंग बांदा है उस दे विच मदर सेल अते फादर सेल दोना दे ही ट्रेट्स हुन्देने दोना दे ही जो है मजूद हुन्देने हुन असी अगे पढ़ांगे निश्चेचन दे परकार जो निश्चेचन है वो मेनली दो परकारदा हुन्दा है जो फर्टिलाइजेशन है वो दो तरांदी है डाट इस इंटर्नल फर्टिलाइजेशन अध्रूनी निश्चेचन अते एक्स्टर internal fertilization बाहरी निशेचन हुण जिमें असी अगर मनुख दिगाल करिए हुमन्स दिगाल करिए ता हुमन्स दे केस्विच की हुंदा है जो फीमेल्स ने उना दे यूट्रस दे विच बेबी जो है डवलप करदा है यानि कि जो फर्टिलाइजेशन दा प्रॉसेस है ओ फीमेल दी बॉडी दे अंदर हुंदा है ता इस तरह दी जो फर्टिलाइजेशन है इस तरह दी निशेचन दी पर किरिया जो के फीमेल्स दी बॉडी दे अंदर हो रही हुंदी है इसनो असी इंटर्नल फर्टिलाइजेशन यानि अंदर उनी निशेशन केंदे हा और इसे तरह ही होर जो एनिमल्स ने जिमें काउज, डॉग्स, हैंस इना दे विच भी इंटर्नल पर्टिलाइजेशन ही हुन दी है इस तो उल्ट अगर मैं गाल करां कुछ होर एनिमल्स ती कुछ होर ओर्गेनिजम्स दी जिमें फिश, स्टार फिश, फ्रॉग्स ते इना विच की हुन दा है सा आनिमल्स और्गेनिजम्स ने एक एग्स नो ले कर दे हन इस तरह टा परोसेस, इस तरह दी निशचेचन जो अगर मादा जो युगमक है उस-दा सुन योग मादा ले शरीर तो बाहर हो वे ता उसनों सी बाहरी निशेशन कह दिन दे हां और जिमें एठे में एग्जामपल लई होई है frogs दी तास अनों पता है frogs की करदे हन ओ एग्ज ले करदे हन और ओ एग्ज कुछ जैली वरगे हों दे हन जिमें तुसी इस चितर्च भी देख सागदे हो frogs की करदेने वो jelly वरगे eggs release करदेने और जो दो एक female frog egg release कर चुकी हुन दी है ता इस दी जो fertilization है वो male दे जो sperms ने उना नल किमे होवेगी जो दो egg release कार दिता जानदा है जो male frog है वो ओनदा है वो इना eggs दे उत्ते swim करदा है और जो sperm है इना दे उपर ही शट दिनदा है और जो जो sperm egg dinar fuse कर जाए उत्थे उत्थे fertilization हो जानदी है क्योंकि ए जो female दी body दे बाहर हो रही हुन दी है ता इस करके इस इसनो external fertilization बोल दिनदे है और जिनने भी fertilization successful होनगे उनने ही जो नमे of spring है वो पैदा हो जानगे तो यह एक बहुत ही वधिया example है external fertilization दी क्योंकि ए female दी body दो बाहर हो रही है तो I hope कि तो अनुए दोनो modes of fertilization है एक understand हो गए होनगे अगर मैं example दावा जिमें सानो पता ही है humans reproduce कर देने internal fertilization देना उसे तरीके ना गान जो है उस दे अंदर तो जो है वच्छडा निकलदा है तो यह जो है एक तरह दी internal fertilization दी ही example हुंदी है होन असी next पर दे हाँ जो fertilization है उस तो वाज की बंदा है that is zygote बंदा है युगमज बंदा है होन एज जो युगमज है इस दा किस तरह प्रोन दे विच विकास हुंदा है उस नो असे detail दे विच पढ़ांगे होन की हुंदा है जो जाइगोट बंदा है युगमज जो बंदा है तो वो एक single cell हुंदा है क्योंकि उस दे विच मेल ते female जो gametes है ओ फ्यूज कर चुके हुंदे हन ते एक single nucleus जो है ओ बंद चुका हुंदा है बट एग जाइगोट डवलप की में करदा है युगमज है ओ लगातार विपाजित हुंदा रहनदा है युगमज है ओ लगातार विच बदल जानदा है युगमज है जिस दे विच एक single cell डिवाइड करदा जावे अते अपने वर्गे बहुत सारे cell बनाद वे डवलप जो है कर लवे इसनों असी बोल दे हा formation of embryo यानि की प्रून दा विकास होना इस विक्सित होई रचना नों भी असी प्रून दा नाम दे दने हा और ज़दों ए जाइगोट डवलप करदा है embryo बन दा है यानि की प्रून बन दा है यह जो है बच्चे दानी दी दिवार दे जाके ठहर जान दा है अते फिर उत्थी जाके फर्दर डवलप होन दा है विक्सित होन दा है अते हौली हौली की होन दा है इस दे जो आरगंज ने बनने शुरू हो जान दे हान इस दे जो पिन-पिन अंग हान जिमें हाथ, पैर, सिर, अक्खा, कान यह सब जो है विक्सित होने स्टार्ट हो जान दे हान ज़दों जाइगोट जो सी ओं एंब्रियो विच डवलप होया ते हुन जो एंब्रियो है जदो उस दे सारे बोडी दे पार्ट्स दिखाई देन लग जान दे हान ता असी उसनों फीटस बोल दिन दे हाँ अगली स्लाइड दे विच इसनों चित्तर दे राही, डेटेल दे विच अंडरस्टैंड कर दे हाँ सब तो पहला सी जदो फीमेल दे बोडी दे और्गन पड़े सी, रिप्रोडक्टिव और्गन पड़े सी ता उस दे विच सी जो मेन अर्गन पड़ी सी, ओवरी पड़ी सी और यह जो ओवरी है, ओविलेशन दे प्रोसेस दे राही, एक ओवम प्रडिوس कर दी है और sperms जो हुन्दे ने ओ अपनी push the help दे नाल movement कर दे हुए इस ove duct तों एथे तक पहुंच दे हन ते ए इस ovum दे नाल मिलके fertilization करके एक zygote बनाँ दे हन और ये जो zygote है ए फर्दर विपाजित हुन्दा जान्दा है डिवाइड हुन्दा जान्दा है पहले एक दो cell दे विच टुटदा है दो cell तो चार cell बनाँदा है चार तो अट अट तो 16 and so on एक डिवाइड करदा हुया एक cell दा गोड़ा बना दिन्दा है जिसनों असी embryo के दिन्दे हाँ और ओही जो embryo है ओह जाके uterus दी वाल दे उते चिपक जान्दा है और उते डवलप करना स्टार्ट हो जान्दा है जिमें तुसी इस चितर दे विच देख रहे हो ये uterus दी wall है जिते एक embryo आके चिपक जानदा है और develop होना start हो जानदा है और ये जो B diagram है तुसी देख सकते हो जो एक zygote बहुत सारे सलांदे विच विपाजित हो जानदा है ता एक गोले दी शकले लेलनदा है और फर्दर फिर उस तो embryo जो है develop होना start हो जानदा है सो असी थे देख्या कि zygote जो है वो travel करदे करदे एक cell तो बहुत सारे cell आदे विच डिवाइड करदा जानदा है और इत्थे तुसी देख ही साकते हो कि बहुत सारे cell जो another number विच वादा हो चुक्या है और ये uterus दे विच डवलप होनदा जानदा है और ये जो embryo है ये बाद विच जो डवलप करदा है इस दे बॉडी ओर्गन सानो दिखाई देन लग दे हान तुसी कुछ इस तरह क्लिप दे विच देख साकते हो ये जो जाइगोट है ये पहला embryo दी शकल लेंदा है फिर वो embryo दे जदो बॉडी पार्ट्स जो है सानो दिखाई देन लाग जान द दे हान ता इसनो असी बोल दे हा फेटस और ये जो दो फेटस पूरी तरह एक बेबी दी फॉर्म च डवलप हो जान दा है ता मदर उसनो बर्थ दिन दी है and the mother gives birth to a child right so I hope इस सारा दा सारा प्रोसेस जो है development of embryo जो है प्रुन दा विकास थानो समझ आ चुका है खुड असी एक होर एक्जेंपल आवांगे लिंगी पर जनन दी that is hen so जो मुर्गी है उस दे अंदर भी अंदर उनी ने शेचन ही हुंदा है और जो मुर्गी है बट सानो पता है कि जो मुर्गी है ओ ता अंडा दिन दी है right तो इस दे विच की में जो है इंटरनल फर्टिलाइशन हुं जो हुंदा है तो इनदे वीच फुली डवलप्ड चिक जो हुंदा है वह बहार हुंदा है सो अनसी इसनों थोड़ा जर डिसकस कर दे हैं डिटेल दे विच हुं देखो हैं देके इस दे विच जो इंटर्नल निश्चेचन है इंटर्नल फर्टिलाइशन है दुरूनी दिफूजन दे नाल जे तो जाइगोट बन्दा है ता ओं जो जाइगोट होंदा है ओं हैं दी बॉडी दे अंदर ही बन्जान्दा है ते ओं दे अंदर ही डिवाइड करदा है multiply करदा है और बहुत सारे cells बनौदा है ढोगे जो cells ने जाइगोट दे एसेल्स की करदेने जाइगोट दे आले धौले एक प्रोटेक्टिव लेयर जो है बना अधिन देहन एक सुरख्यत जो पर्त है ओचड़ा अधिन देहन जो इसनों पूरा पुरी तरह संभाल के सुरख्यत रख दी है यही जो प्रोटेक्टिव कवरिंग है एदे नाल हैंदा जो हैंदी बॉड़ी दे विच जो एग जो है वो बाहर आ जानदा है मतलब कि जो फर्टिलाइजेशन है जो निशेचन दी किर्या है वो ता अंदर ही होई है फीमिल दी बॉड़ी दे अंदर ही होई है जिसनों अपा इंटर्नल फर्टिलाइजेशन बोल दे हां लेकिन जो आफसप रिंग है वो बाहर नहीं होंदा है जो बाहर आदा है वो जाइगोट ही है जो अजे तक डवलप नहीं होया होंदा सो ओ डवलप कदो होगा जदो ओ मुर्गी उना अंडेया दे उपर बैठेगी अते उना नो एक उचित ताप देगी जिस दी वांथ नो फील करके जो पूरन रूप दे विच जो विक्सित होएगा जाइगोट एक चूचे दे पूरन रूप दे विच ओ कवच नो तोड़क ओ चूचा जो है अंडे दे विच जो बाहर आ जानदा है एक पूरा एक डवलप ओर्गिनिजम दी फॉर्म दे विच तो आई होप तो अनो एंडस्टूड है नेक्स से जो पड़न जा रहे हाँ एनिमल दिया दो टाइप्स दाट इस वीवी पिरस और ओवी पिरस जो वीव दे वाले जो जानवर हुंदे ने ए ओ जन्तू ने जो सिद्धा ही बच्चे देन वाले जन्तू खेंदे हां जी में के काव, डॉग, कैट और दूसरे पास से जो अंडे देन वाले जानवर ने ओवी पिरस और ओविनिजम ने ए ओ जन्तू ने जो अंडे देन दे हां ते इ न दी जो में अधा अधारन है ओ है लिजर्ड, फ्रॉग और बटरफ्लाइ तो आई होप थो नो अजदा लेसन अजदा पार्ट समझ आया होवेगा उनसी नेक्स्ट पार्ट मिलांगे तन वाद